नमस्कार दोस्तों, चलिए आज हम जो प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेकर आए हैं वो है AEEE और ADEE का, ठीक है, असिस्टेंट डिविजनल इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, ठीक है। तो ये ग्रुप बी के 30% एग्जामिनेशन हुए थे 5 जून को 2021 को हुए थे, 5/6/2021 को हुए थे। 2 घंटे के पेपर है, 100 क्वेश्चन है, जिसमें से ये 3 पार्ट में डिवाइडेड है, जो आपकी स्क्रीन पे अभी दिखेगा। पॉइंट नंबर 9 और 10 और 11, जिसके अंदर 3 पार्ट हैं। ए जो है एस्टेब्लिशमेंट एंड फाइनेंस रूल, जिसे आज हम सॉल्व करेंगे। बी टेक्निकल है और सी है जो वो जीके एंड राजभाषा से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो चलिए हम और आप मिल के देखते हैं और शुरू करते हैं कि ये कैसे पेपर हैं और हमारी तैयारी कैसी होनी चाहिए। जहाँ जो ज़रूरी टिप्स होंगे वो हम शेयर करेंगे एक दूसरे के साथ और आगे इस बात का तय करेंगे कि कैसे क्वेश्चन हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 पे चलते हैं। बाकी इंस्ट्रक्शन आपने पढ़ लिया होगा, चलिए शुरू करते हैं। पार्ट ए जो एस्टेब्लिशमेंट एंड फाइनेंशियल रूल से रिलेटेड है। क्वेश्चन है, the present pay scale of railway servant are notified as per the recommendation of 4th PC, 5th PC, 6th PC and 7th PC. Rail कर्मचारियों के वर्तमान पे स्केल इनमें से किसकी सिफारिशों से अधिसूचित किए गए हैं? चौथे सीपीसी, पांचवें सीपीसी, छठे सीपीसी और सातवें सीपीसी। तो ये प्रेजेंट यानी कि वर्तमान पे स्केल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपना आंसर डी हो जाएगा। ये 7th CPC जिसके चेयरमैन श्री अशोक कुमार माथुर जी थे, ठीक है। तो ये अपना हो गया answer. Question number 2, normal increment is allowed after. सामान्य वेतन वृद्धि कितने समय बाद मिलती है? ये है 1 ईयर यानी कि 1 साल, बी 6 मंथ यानी कि 6 महीने, सी 1.5 साल यानी कि 1.5 years and D is 2 year यानी कि 2 साल, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली जो इंक्रीमेंट मिलती है वो हमको 1 साल में मिलती है, ठीक है। इसके ये 2 बार लिए जा सकते हैं, जैसे कि एक बार जनवरी और 1 जुलाई को ही इंक्रीमेंट लगती है। तो अगर किसी की इनके प्रमोशन अगर 1 जुलाई से पहले या 1 जुलाई तक हुई है तो उसका नेक्स्ट इंक्रीमेंट जो होगा वो 1 जनवरी को होगा। अगर वो नॉर्मली 1 साल के अंतराल पे ही हमको वेतन वृद्धि मिलती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 3, PFA का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of PFA? PFA जो होता है प्रिंसिपल फाइनेंशियल एडवाइजर होते हैं जो हेडक्वार्टर में बैठते हैं। यहाँ पे जो ऑप्शन बी है ये राइट आंसर है।
ठीक है, प्रिंसिपल फाइनेंशियल एडवाइजर, ये option B is the right answer. ये head of the account of the account department होते हैं जो जोनल लेवल पे होते हैं। ठीक है, चलिए question number 4, the object of test check is, the object of test check is, test check का क्या उद्देश्य है? ठीक है, factual verification of all what the staff has done, यानी कि स्टाफ के द्वारा किए जाने वाले कार्यों का तथ्यात्मक सत्यापन हिंदी में। ठीक है, to inculcate discipline amongst staff so that they do not take the work casually, staff में अनुशासन बैठाना ताकि वो कार्य को लापरवाही से न लें। सी है चेक ऑफ अर्थमेटिकल एक्यूरेसी, अंकगणितीय सटीकता को जांच या चेक करना। ठीक है, और डी है scrutiny to find out whether staff have understood the duties and rules governing their works. ठीक है, जांच करके ये पता लगाना कि स्टाफ ने कर्तव्यों और कार्यों को नियंत्रित करने के वाले नियमों को समझ लिए हैं। एक्चुअली ये फाइनेंशियल रिलेटेड क्वेश्चन है, टेस्ट चेक। ठीक है, टेस्ट चेक जो है वो फाइनेंशियल रिलेटेड क्वेश्चन है और इसका सही आंसर होगा जो है C, check of arithmetical accuracy. ये IRFFC जो है यानी कि इंडियन रेलवे फाइनेंशियल कोड 1 के चैप्टर 9 में इसका जिक्र किया गया है, पैरा नंबर 911 पे किया गया है। ठीक है, तो आप वहां जाके पढ़ सकते हैं। This object of the scored by the test check applied to the voucher and connected account records of the account department and by inspection on the spot of initially records and documents in the office in which the transaction originated. ठीक है, तो ये किया जा सकता है, तो आप जांच कर लें। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 5 पे जाते हैं। ये एक्चुअली क्वेश्चन नंबर 4 से लेके 8 तक जो है वो फाइनेंशियल रूल से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, 8 नहीं 7 तक मान सकते हैं। चलिए पहले हम क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं। Cashing of guarantee bond is the responsibility of account officer, concern officer, DRM and chief cashier.
गारंटी बॉन्ड को कैश कर लेने किसकी जिम्मेदारी है? कैश कर लेना किसकी जिम्मेदारी है? अकाउंट ऑफिसर की, संबंधित ऑफिसर की, डीआरएम की या चीफ कैशियर की? जो गारंटी बॉन्ड होते हैं वो अकाउंट ऑफिसर की जिम्मेदारी होती है कि उनको इनकैश करा लिया जाए। ठीक है, option A is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 6 को देखते हैं। The attendance is recorded in the gate attendance card at the gate, A gate, B time office, C shop and D is none of these. The right answer is time office. ठीक है, टाइम ऑफिस ये वर्कमैनशिप से, ये फाइनेंशियल रूल से नहीं होगा। ठीक है, लेकिन फिर भी चलिए, The time office is responsible for maintaining the initial record of attendance, which are also eventually the record of payments. तो ये टाइम ऑफिस का बहुत इंपॉर्टेंट काम है। Question number 7, financial position of a business is judged through. ठीक है, तो अगर किसी बिजनेस या किसी फर्म के बारे में जानना हो उसकी फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में, तो सबसे पहले क्या करते हैं, ये कॉमन सेंस वाला भी सवाल है और फाइनेंशियल से रिलेटेड भी सवाल है। तो अगर किसी फर्म या जिसे किसी भी बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन जानना हो तो उनके बैलेंस शीट को जांच किया जाता है। Balance sheet is one of the three fundamental financial statement and is a key of both financial modeling and accounting. The balance sheet display the company's total assets and how these assets are financed through either debt or equity. It is also referred to as a statement of the net worth or a statement of financial position. The balance sheet is based on the fundamental equation यानी कि समीकरण asset is equal to liability plus equity. तो ये इस तरह बनता है। तो ये हमारा जो आंसर डी होगा वो सही आंसर होगा। ठीक है, हिंदी में अगर कहेंगे तो किसी व्यवसाय की आर्थिक स्थिति इनमें से किससे जानी जाती है? तो बैलेंस शीट से जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 8 है, the document which is the authority for the shop to undertake manufacture of component is. किसी कंपोनेंट को शॉप में बनाने हेतु इनमें से कौन सा अधिकृत डॉक्यूमेंट प्रयोग होता है? जैसे पहला है रूट कार्ड, बी है जॉब कार्ड, सी है material tag and D is स्क्रॉल सीट, ठीक है। तो route card, job card, material tag और स्क्रॉल सीट। तो यहाँ पे जो ये है, ये रेलवे प्रोडक्शन यूनिट एक चैप्टर होता है जिसके अंदर आपको पढ़ना चाहिए, और वहाँ पे आप जाएंगे तो वहाँ पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा कि ये route card is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 को देखते हैं। Modern coach factory MFC is located at Raebareli. ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसके लिए कहीं कुछ बताने की जरूरत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ हम आ गए हैं। What is the minimum qualification for group D candidate? तो ग्रुप डी कैंडिडेट के लिए जो है वो 10वीं पास होना जरूरी है। ग्रुप डी उम्मीदवार के लिए न्यूनतम योग्यता क्या है? तो 10वीं पास है। क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, Question number 11, interest on house building advance up to 5 lakh rupees is 8.5 is the right answer. तो ऑप्शन ए ही जो पहला है, ये सिंपल वन लाइनर क्वेश्चन है, तो उसके हिसाब से ये आंसर ये हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे कह सकते हैं इस तरह कि मकान की मरम्मत हेतु पीएफ नहीं 5 लाख तक के हाउस बिल्डिंग एडवांस पर कितना ब्याज लगता है? तो 8.5 लगता है, ठीक है। चलिए, what is the total service required to final withdrawal from the PF account for repairing of house? मकान की मरम्मत हेतु पीएफ अकाउंट से अंतिम निकासी के लिए कुल कितनी सर्विस होनी चाहिए? तो 10 साल की सर्विस होनी चाहिए। सही है, सही है। चलिए question number 13, the maximum HRA paid in railway as per the, sorry, question number 13, the minimum HRA paid in railway as per the 7 CPC is। सातवें वेतन आयोग के अनुसार रेलवे में न्यूनतम HRA यानी कि हाउस रेंट अलाउंस जो HRA होता है कितना मिलता है, ठीक है, तो ये 1800 रुपया मिनिमम है, ठीक है। चलिए question number 14, maximum DCRG at as per 7 CPC। सातवें वेतन आयोग के अनुसार अधिकतम DCRG कितनी है? तो DCRG भी ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो ये 20 लाख रुपया है, ठीक है। एक्सग्रेशिया 25 लाख है, तो फिर ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो इसमें ज़्यादा समय नष्ट नहीं करते हैं। Question number 15, how many dependents can be include in privilege pass? Privilege pass में यानी कि सुविधा पास में कितने आश्रितों को शामिल किया जा सकता है? मैक्सिमम 2 लोगों को शामिल किया जा सकता है, ठीक है। और जो इंडिपेंडेंट के साथ पूरी पास जो बनेगी वो 5 लोगों की बनेगी, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर 16, how many days in advance can privilege pass for next year be issued? यानी कि अगले साल की प्रिविलेज पास कितने दिन एडवांस में जारी किया जाता है। How many days in advance can be privilege pass of next year be issued? Option A maximum 120 days, B 150 days, maximum 150 days, and C is maximum 90 days and none of these. यानी कि अधिकतम 120 दिन, अधिकतम 150 दिन, अधिकतम 90 दिन और इनमें से कोई नहीं। अगर मैं पर्सनली इस क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो मैं नन ऑफ these मारूंगा, लेकिन जनरली लोगों का मानना है, उनका परसेप्शन है कि maximum 120 days is the right answer. ठीक है। आरबी नंबर जो है 80/2011, ये आपको पढ़ना चाहिए। इसमें 100 डेज की ही बात कही गई है। वन सेट पास और one set PTO should not be issue more than 100 days in advance of beginning of the next year. The pass and PTO shall be valid for 4 month from the date. लेकिन क्या है कि ये जो फिर 120 दिन हो गए हैं उसके हिसाब से हमारा जो आंसर होगा वो मैक्सिमम 120 डेज हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि मैं इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं कराना चाहता हूँ। हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर 16 का 120 दिन ही होगा। ठीक है, चलिए हम आगे चलते हैं। Question number 17, average period for purpose of calculating over time in respect of a continuous staff is. निरंतर कर्मचारी के लिए ओवरटाइम की गणना हेतु औसत अवधि कितनी है? ए बाई वीकली यानी कि द्विसाप्ताहिक होना चाहिए था। ये क्या लिखा है, बाई वीकली तो द्विसाप्ताहिक हो गया। चलिए बी वीकली यानी कि साप्ताहिक, सी मासिक यानी कि मंथली, और डी is quarterly यानी कि त्रैमासिक। तो हमारा जो आंसर होगा वो बाई वीकली होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 18 को देखते हैं। Under how many classes HOR has been classified? 4 class, 3 class, 5 class and 6 class. अब हिंदी में HOR कितनी क्लासेस यानी श्रेणियों में क्लासीफाई किए गए हैं, मतलब बांटे गए हैं, तो ये एक्चुअली 4 क्लासेस हैं। ठीक है, गहन यानी कि इंसेंटिव है, कंटिन्यूअस है, इनिशियली इंटरमिटेंट है और एक्सक्लूडेड है, तो ये चार हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 को देखते हैं। Name the online grievance redressal machinery for railway. Name the online grievance redressal machinery for railway. Railway की शिकायत निवारण मशीनरी ऑनलाइन का क्या नाम है? तो ऑप्शन निवारण, NIC, BP gram and प्राण। ठीक है, तो यहाँ पे निवारण होगा, यही इसका सही आंसर है। चलिए question number 20, which of the railway department coordinate the audit of the railway activities? Option A finance, B personnel, C RPF and none of these. तो जाहिर सी बात है ऑडिट से रिलेटेड जो डिपार्टमेंट है वो हमारा फाइनेंस है। पर्सनल का काम कार्मिक है, RPF का काम सुरक्षा है, कार्मिक यानी कि जो HR department human resource management से रिलेटेड ये है। ठीक है, चलिए तो हमारा क्वेश्चन नंबर 21 आ गया है। What is the upper age relaxation given to ST SC PWBD candidate in case of a direct recruitment quota? A 5 years, B 10 years, C 13 years, D 15 years. The right answer is D 15 years. ठीक है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा के केस में ST SC PWBD उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु में 15 वर्ष की छूट है। ठीक है, question number 22, what is the gross annual income to gain benefit under reservation for economically weaker section EWS in central government post? A below 10 lakhs, B below 8 lakhs, C below 5 lakhs and D below 6 lakhs. The right answer is B 8 lakhs, 8 lakhs, below 8 lakhs. केंद्रीय सरकार के पोस्टों में आर्थिक रूप से कमजोर EWS के अंतर्गत आरक्षण का लाभ लेने के लिए ग्रोस वार्षिक आय 8 लाख रुपए से नीचे होनी चाहिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं। What is the percentage of travelling allowance if an employee is out of his headquarter for 10 hours? यदि कोई कर्मचारी अपने हेडक्वार्टर से 10 घंटे के लिए बाहर रहता है तो उसे कितने प्रतिशत भत्ता मिलता है? तो 70% भत्ता मिलेगा उसको। ठीक है, 70% is the right answer.
Question number 24, service record of gazetted officer is maintained by account department, B personnel department, C vigilance branch and D is none of these. राजपत्रित अधिकारियों का सर्विस रिकॉर्ड कौन रखता है या कौन मेंटेन करता है? ए अकाउंट विभाग यानी कि वित्तीय विभाग, दूसरा है पर्सनल यानी कि कार्मिक विभाग, तीसरा है सतर्कता विभाग यानी कि विजिलेंस, और इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर जो है वो अकाउंट डिपार्टमेंट पे पास ही सर्विस रिकॉर्ड होते हैं गजटेड ऑफिसरों के। ठीक है। How many days leave is granted as maternity leave? ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। Option A is 100 days, B is 60 days, C 75 days and D is 120 days. The right answer is A 180 days. ठीक है, चलिए question number 26, total HLAP credit for 6 month working is 10 days. Okay, 1 जनवरी को 10 दिन मिलते हैं और 1 जुलाई को 10 दिन मिलते हैं। ठीक है, इसी तरह LP भी 1 जनवरी को 15 दिन और 1 जुलाई को भी 15 दिन आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं। First DA as on 1 July 2019 was, 19 was के हिसाब से 12% हमारा उस वक्त DA था। ठीक है, 1/1/2020 को 17% था। चलिए question number 28, how many MACP is allowed in entire service? पूरी सर्विस में कितनी MACP मिलती है? 2, 3, 4 और इनमें से कोई नहीं। 2, 3, 4 and none of this. The right answer is B 3। Validity of half pass PTO is, validity of half set PTO is option A 5 month, B 4 month, C 3 months and D is 2.5 month. The right answer is A 5 month. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 30 को देखते हैं जो इस पार्ट ए का लास्ट क्वेश्चन है। Where is the training of Indian Railway Service of Mechanical Engineers is held? A Jamalpur, B Patiala, C Chittaranjan and D is Varanasi. तो जहां ये होता है वो जमालपुर है, ये बिहार में पड़ता है। ठीक है, यही सही आंसर है हमारा आज का। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको ये पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए जो आपके नीडी लोग हैं, जो आपको जानते हैं और वो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर ऐसे भी नॉलेज के लिए वो बेताब रहते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं इसके पार्ट सी के साथ। Thank you so much for watching.